हेलो दोस्तों, आज आपके डिमांड पे ये बेडशीट का डिज़ाइन हम सिलाइयों के द्वारा बनाना बताएँगे। देखिए, ये जो आप देख रहे हैं, ये क्रोशिए से बना हुआ था और आपके इच्छा अनुसार इसे हम सिलाइयों से बनाएँगे। सिलाइयों से भी काफ़ी खूबसूरत ये बनकर आया है सामने। देखिए, यहाँ हम दूसरे तरह का यहाँ पे डिज़ाइन है, लेकिन जो डिज़ाइन उस पर डाले हुए हैं वो चीज़, वो डिज़ाइन देखिए यहाँ पे है। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। इस पे भी हम तीन कलर से डिज़ाइन बनाए हुए हैं, जिस तरह से उस पर डाले हुए थे उसी तरह से इस पे भी डाले हुए हैं। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही सरल तरीके से ये डिज़ाइन आप बना सकती हैं। देखिए, इसके लिए हम सबसे पहले तीनों कलर यूज करेंगे जो इस पे डाले हुए हैं, तीनों कलर हम यूज करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम बाईस फंदा यहाँ पे ले रखे हैं सिलाई पे, और दस नंबर का हमारा सिलाई है। सबसे पहले हम एक उल्टा एक सीधा बुन लेंगे। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक उल्टा एक सीधा बुन लेंगे। पहला सीधा बुने, फिर उल्टा सीधा, यानी कि हम दो लाइन यहाँ पे एक उल्टा एक सीधा बुन लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट भी शुरू कर सकती हैं डिज़ाइन। चलिए हम एक ही लाइन बुनते हैं और यहाँ पे हम डिज़ाइन बनाना शुरू कर देते हैं। तो हमारा जितना भी यहाँ कलर हम जोड़ेंगे उल्टा तरफ से जोड़ते चले जाएंगे। ये एक लाइन बनाकर हम कंप्लीट कर लिए। अब देखिए, एक लाइन बना लेने के बाद में हम इस पे कलर जोड़ेंगे। सबसे पहले हम ब्लू कलर जोड़ेंगे, ग्रीन भी जोड़ सकते हैं, ब्लू भी जोड़ सकते हैं। देखिए, ये उल्टा साइड हो गया है, उल्टा साइड हो गया। हम इधर से ही फंदे को जोड़ेंगे। तो हम सबसे पहले छः इस तरह से उल्टा तरफ से उल्टा पूरा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। फंदे में हम गांठ नहीं लगाए हुए हैं ऊन पे, तो हम इस तरीके से ऊन को यहाँ लपेट लेंगे ताकि खुले ना।
इस तरीके से एक बार और करेंगे तो देखिए, तो हमें यहाँ पे बुनना था चार, चार फंदा बुनना था। हम यहाँ पे चार फंदा बुनेंगे और इसके बाद दो फंदा हम इस कलर से बुनेंगे, एक और एक, दो फंदा। फिर से चार फंदा हम कलर चेंज करेंगे, छः फंदा, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदा हमें इसलिए लेना है क्योंकि यहाँ पे देखिए छः फंदा रहेगा तो दोनों के बीच से फिर से एक और कलर यहाँ पे ऊपर की ओर जाता है, इसलिए हम छः फंदा लिए हुए हैं। ये दो जो आप देख रही हैं बीच में दो, इससे एक फिर से दूसरा कलर हम जोड़ते हैं। तो छः, दो, फिर छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और लास्ट का दो बुन लेंगे इस कलर से। तो देखिए हम यहाँ पे क्या किए, चार, सबसे पहले चार फंदा अलग कलर से बुने, फिर दो फंदा जिस कलर से स्टार्ट किए थे, फिर छः फंदा, फिर दो, फिर छः, फिर दो। अब इसे हम पलट लेंगे। पलटने के बाद में ये जो दो आप देख रही हैं, ये दो हम सीधा बुनेंगे, एक और एक दो। अब हम फंदे को अपनी ओर करेंगे, फंदे को अपनी ओर करेंगे। दूसरे कलर का ऊन आप ध्यान दें, यहाँ पे दूसरे कलर का ऊन जो है इसे हम फंदे को अपनी ओर कर रहे हैं। इसे हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फंदे को नीचे की ओर करेंगे और ये दो सीधा बुनेंगे, एक, दो। फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और छः उल्टा बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फंदे को नीचे की ओर करेंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो। दूसरा कलर का फंदा अपनी ओर किए, चार फंदा उल्टा बुन लेंगे, दो, तीन, चार। देखिए हम यहाँ पे इस तरीके से बुनकर इसे कंप्लीट किए। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद ठीक इसी चीज़ को हमें दोहराना है, लेकिन यहाँ पे ध्यान सिर्फ हमें ये रखना है कि ये जो चार फंदा है, जो ग्रीन कलर, ये जो ये कलर से जो हम बुना बुन रहे हैं, इसे हम सीधा बुनेंगे। पहला फंदा अगर आप चाहती हैं तो उतार सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे अब हमारा बन चुका है दो तीन लाइन, दो, तीन, चार। तो देखिए उल्टा तरफ से हम सीधा बुने। अब फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये दो उल्टा बुनेंगे, एक, दो। फिर से फंदे को नीचे की ओर ले जाएंगे और ये छः फंदा सीधा बुनेंगे।
फंदे को अपनी ओर करेंगे, दूसरा कलर से दो फंदा उल्टा बुनेंगे। फंदे को नीचे की ओर छः फंदा सीधा, फंदे को अपनी ओर दो फंदा उल्टा। अब देखिए हम अगला लाइन पे आते हैं। ये देखिए इस तरह से बन चुका है यहाँ पे। अब एक लाइन और हम यहाँ पे बुनेंगे, दो सीधा छः उल्टा, दो सीधा छः उल्टा, दो सीधा चार उल्टा। इस तरह से हमें एक लाइन और बुनना है। अब देखिए अब अगला कलर यहाँ पे इस लाइन में जुड़ जाएगा। तो अगला कलर जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और अगला कलर हम ये डालेंगे। ये डाले हुए भी हैं हम, इसे हम पूरा उल्टा बुनेंगे। एक दो, दो हो गया। अब देखिए अब यहाँ पे हमें बुनना है तो हम इसे भी पूरा उल्टा बुनेंगे, उल्टा तरफ से पूरा उल्टा बुनेंगे। ये कलर नहीं लगाएंगे हम। अब ये कलर यहाँ पे रुक जाएगा, ये कलर जो है ये कलर बुनना शुरू होगा। एक दो, दो फंदा, और ये जो दो हम बुन रहे थे इसी कलर से इसे भी दो हम बुनते चले जाएंगे। एक दो। इसे आप बाद में चाहें तो आप जोड़ सकती हैं, यहाँ पे गांठ लगा सकती हैं। और एक दो, यानी कि यहाँ पे देखिए हम छः फंदा बुने, इस कलर से छः फंदा बुने। अब दो फंदा फिर हम ब्लू कलर से बुनेंगे, एक दो। अब देखिए छः फंदा हम फिर से इस कलर से बुनेंगे जो हमारा मेन कलर है। एक दो, यानी दो ये फंदा दो बीच का, दो इधर का, दो इस तरफ का, छः फंदा। पर यहाँ उल्टा तरफ से हम पूरा उल्टा बुन रहे हैं क्योंकि कलर यहाँ पे आपका चेंज हो रहा है। फिर से दो फंदा ब्लू कलर से, एक, दो, बाकी जितना फंदा बचता है ये हम चार फंदा हमारा बचा तो इसे इस कलर से बुन लिए। अब देखिए अब पलटेंगे हम। अब यहाँ पे देखिए ये कलर से हम बुन रहे थे तो ये चला आएगा ऊपर की ओर। यहाँ पे ये जो आप देख रही हैं ये चीज़ ये चीज़ चला आएगा और ये जो ब्लू है वो ब्लू यहाँ पे चला आ रहा है, ऊपर की ओर आएगा। और ये जो ग्रीन है ये ग्रीन नीचे की ओर से आता, यहाँ से दो आता, वो आगे आपको समझ में आएगा। ये दो ग्रीन जो आप देख रहे हैं सो तो चलिए यहाँ पे हम बुनना शुरू करते हैं। पहला फंदा उतार लेंगे, फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे और हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा बुने, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और ये दो फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो, फिर से ये फंदा अपनी ओर करेंगे और यहाँ पे उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फंदे को नीचे की ओर करेंगे। यहाँ पे ध्यान दें, जो ये छः फंदा था तो यहाँ बीचों बीच का दो इस तरफ छोड़ दिए, दो इस तरफ, बीचों बीच का दो फंदा हम दूसरा कलर से लिए हुए हैं। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखें। एक, दो, फंदे को अपनी ओर करेंगे, छः फंदा उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और दो फंदा सीधा। ये हो गया। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद हमें उसी तरीके से बुनना है। ये दो जो है ये हम उल्टा बुनेंगे और बाकी जो है सबों को हम सीधा बुनेंगे। ये इस तरीके से सीधा बुनेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, ये उल्टा तरफ से है। फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये उल्टा तरफ से है, इसमें हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर सीधा नीचे की ओर ले जाएंगे फंदे को और ये छः फंदा उल्टा बुनेंगे, सीधा बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये दो फंदा उल्टा बुनेंगे। फंदे को नीचे की ओर करेंगे, चार फंदा सीधा बुनेंगे। दो, तीन, चार। अब देखिए फिर से हमें एक, एक लाइन और बुनना है। तो पहला फंदा उतार लेंगे, उल्टा बुनेंगे। दो, तीन, चार, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और ये दो फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो, फिर से फंदे को अपनी ओर करेंगे और ये छः फंदा जो अलग कलर से है उल्टा बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, फंदे को नीचे की ओर करेंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो, ये फंदा अपनी ओर करेंगे और छः फंदा उल्टा बुनेंगे। चार, पाँच, छः, फंदे को नीचे की ओर करेंगे और ये दो फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे ये जो बना रहे थे हम, ये चीज़ ये चीज़ यहाँ पे बन के कंप्लीट हो गया, यानी आप नीचे से देखिए यहाँ से ये चीज़ यहाँ बनकर कंप्लीट हो गया। अब इसके ऊपर ये ग्रीन कलर लगेगा, यानी कि ये कलर लगेगा बीचों बीच में दो, और बाकी जितना भी छः छः है वो ब्लू कलर से बुना जाएगा। इसके बाद जब ब्लू कंप्लीट हो जाएगा तो फिर देख रही हैं आपकी ये कलर लगेगा, तो ब्लू कंप्लीट जब हो जाएगा तो ये छः फंदा उल्टा आ जाएगा ये, और फिर से ये कलर का जो फंदा है वो दो बीच में आ जाएगा। इस तरह से चेंज होता चला जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे अब हम इसे पलटते हैं। पलटने के बाद दो फंदा ब्लू बुने, चार फंदा ब्लू बुनेंगे उल्टा, दो, तीन, चार। जब हम चेंज करेंगे कलर तो हमें इसी तरह उल्टा बुनना पड़ेगा। पहला जो लाइन बुनेंगे वो उल्टा तरफ से जितना भी फंदा सबको उल्टा बनना बुनना पड़ेगा। अब ये देखिए दो फंदा आ जाएगा यहाँ पे, एक, दो। अब ये बीच का जो छः फंदा है ये हम इस कलर से बुनेंगे क्योंकि ये कलर का ही आ रहा है। तो फिर इसे हम छः फंदा बुनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर से दो फंदा, एक, दो, फिर से छः फंदा ब्लू कलर से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदा इस कलर से, दो। अब पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए हमें क्या करना है, ये ब्लू बुनते चले जाएंगे। ये ब्लू बुनेंगे हम यहाँ, जैसे ये बनाए एक, यहाँ पे जो हम छः लाइन बुने ये ब्लू कलर से बुन लेंगे, और ये दो लाइन जो हम बना रहे हैं ये आपका ग्रीन आ जाएगा दो लाइन ऊपर। इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे ग्रीन कलर छः लाइन हो जाएगा, यानी ये दो ये दो मिला के छः लाइन हो जाएगा ग्रीन कलर, और उसके ऊपर आ जाएगा ये कलर ग्रीन के जस्ट बगल में दो इस कलर से आ जाएगा। यहाँ पे आप समझिए ठीक से, बस इसी चीज़ को हमें बनाते चले जाना है, आपका डिज़ाइन यहाँ बनकर तैयार हो जाएगा।
जैसे कि देखिए यहाँ आपको हम यहाँ से बतलाते हैं, इस स्थान से हम आपको बतलाते हैं। देखिए यहाँ पे हम बनाए छः ग्रीन कलर से और दो इस कलर से, छः दो छः दो बुनते हुए चले गए यहाँ पे। ये चीज़ देख रही हैं आप, ये भी हम आप लोगों को यहाँ पे बतला चुके हैं। फिर ये जो दो बुन रहे थे हम, ये दो को हम ऊपर जाकर छः कर दिए। देखिए यहाँ पे दो को हम छः कर दिए और बीच में हम ब्लू कलर ले आए। जो भी आप कलर देना चाहती हैं ब्लू कलर यहाँ ले आए। छः के बाद दो ब्लू कलर, फिर छः, फिर दो। और जब ये भी हम बुनकर यहाँ कंप्लीट किए, ये छः लाइन में इस इसे छः जो फंदा था ये कंप्लीट किए, तो हम ग्रीन कलर को यहाँ पे डाल लिए। जैसे कि यहाँ पे ग्रीन कलर डला हुआ है और ब्लू कलर यहाँ पे छः आ गया आपको। तो यहाँ तक हम आप लोगों को बतलाएं। अब देखिए अब आगे क्या करना है आप लोगों को, इसी चीज़ को बस ऊपर बुनते चले जाना है। ग्रीन कलर ये दो बुनकर कंप्लीट करेंगे तो ये छः हो जाएगा, फिर इसके नीचे का ये जो है ये दो हो जाएगा आपको। बस इसी चीज़ को रिपीट करते जाना है, रिपीट करते जाएंगी तो आपका ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। जो देखिए देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है, देख रही हैं आप कितना खूबसूरत ये डिज़ाइन लग रहा है देखने में। तो आपकी इच्छा अनुसार इसे हम सिलाइयों से भी बतला दिए हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।